गुड मॉर्निंग बच्चों। हम लोग क्लास का चैप्टर नंबर टू कर रहे थे, जिसमें A Room टेन बाई एट है। और उसका कुछ पार्ट हमने पढ़ भी लिया था, अब हम आगे पढ़ते हैं। हमने देखा था कि Mrs Malik and Mister Malik were about to build a house. वो लोग एक घर बनवा रहे थे, घर लगभग कंप्लीट हो गया था। तभी उन लोगों को ये पता चलता है कि गवर्नमेंट जो है वो उनके घर को ओवरटेक कर रही है और उनको उसके लिए रेंट मिलेगा। तो ये उनके लिए, मिसेस मलिक के लिए स्पेशली थोड़ी समस्या वाली बात थी, क्योंकि उस, उन, उन्होंने, मिसेस मलिक ने अपना घर खुद अपने हिसाब से बनवाया था, अड़ोसियों पड़ोसियों से सबसे दोस्ती भी कर ली थी, एक बॉन्ड बन गया था उन सबके बीच और खुद खूब लगी रही कंस्ट्रक्शन साइट पर भी। तो जब उन्होंने ये सुना कि गवर्नमेंट उनको रेंट पे करेगी तो थोड़ा सा अपने आप को उन्होंने सेटल डाउन किया। अब हम आगे, they were transferred from Delhi, यहाँ से हमें शुरू करना है। They were transferred from Delhi. Mrs Malik was happy. अब मिस्टर मलिक का ट्रांसफर जो दिल्ली से बाहर हो गया तो मिसेस मलिक थोड़ी सी खुश थी। She would no more see her house, regret not being able to live in it and then thinking of the substantial rent feel consoled. Consoled मतलब थोड़ा सा उनको सांत्वना मिली। मिसेस मलिक ट्रांसफर पे खुश थी। पहले तो उन्होंने तय किया था कि वो नहीं जाएंगी, but this time she was very happy. अब हैप्पी क्यों थी वो? क्योंकि उनको वो घर बार बार देखना नहीं पड़ेगा, वो उसका खून नहीं जलेगा। और सबसे बड़ी चीज़ थी कि उनको कंसोलेशन के तौर पर जो रेंट मिल रहा था वो भी तो आ रहा था। इस तरह से she was happy for all that. Transferred from one place to another, they had to wait for many years to for another term of posting in Delhi. अब कई साल बीत गए, इधर उधर इधर उधर उनका ट्रांसफर हो रहा था और वापस दिल्ली ट्रांसफर होने के लिए उनको कई सालों तक वेट करना पड़ा। They dot in the meanwhile Mrs Malik's mother in law passed away. अब वो टेन बाई एट का जो रूम उन्होंने बनवाया था मदर इन लॉ के लिए, वो वो चल बसी इस दौरान। And her daughter had been married, बेटी की शादी हो गई। In a way they were lucky that their house had been retired rented to the government. लेकिन uh, उनके मन में ये संतोष था कि उन्होंने अपना जो घर है वो गवर्नमेंट को रेंट पे दिया है। Private tenants are such a headache, कि प्राइवेट जो किराएदार होते हैं, टेनेंट्स मीन्स किराएदार, आर सच अ हेडेक, बड़ी समस्या वाली बात होती है। There is no end of their complaints and demands.
जो किराएदार होते हैं वो कभी कोई टूट फूट हो गई, कभी कुछ हो गया, कभी कुछ हो गया, तो उनकी कंप्लेंट और डिमांड खत्म नहीं होती। जबकि गवर्नमेंट को रेंट देने में क्या फ़ायदा है कि वो सारा काम गवर्नमेंट अपने खर्चे पे देखती है। And then there are more often that than not irregular in the payment of rent. और सबसे बड़ी चीज़ क्या थी कि जो प्राइवेट जो टेनेंट्स होते हैं वो किराया देने में समस्या करते हैं, जबकि गवर्नमेंट का जो था तो मंथली किराया टाइम से उनके पास पहुँच जाता था। Mrs Mallik's house have been requisitioned by the government, the rent was credited to the bank account every month regularly. अब वो जो घर है वो उनका घर जो गवर्नमेंट ने लिया था तो उनके खाते में हर महीने रेंट ऑटोमेटिकली आ जाता था। Only their son remain to be married now. बेटी की शादी हो गई, सास भी डेथ हो गई, अब बेटे की शादी करने बाकी थी। Mister Malik thought they they would rather be done with it before he retired. तो मिस्टर मलिक सोच रहे थे कि बेटे की शादी भी जो है वो उनके रिटायरमेंट से पहले ही हो जाए। Their son had been married, अब बेटे की भी शादी हो गई। Mister Malik had retired from service but their house yet not had yet been released by the government. Mister Malik के बेटे की शादी हो गई, मिस्टर मलिक भी रिटायर हो गए, लेकिन गवर्नमेंट ने उनको वो वापस जो उनका घर था वो हैंड ओवर नहीं किया था। Mister and Mrs Malik lived with their son and daughter in law in a rented house. अब मिसेस और मिस्टर मलिक जो है अपने बेटे बहू के साथ एक किराए के घर में रह रहे थे। Mister Malik was still fighting with the government for the release of the house when his end came. और जब मिस्टर मलिक का अंत आया, he was about to die, वो गवर्नमेंट के साथ अपने घर को छुड़ाने के लिए अभी भी लड़ रहे थे, कोशिश में लगे हुए थे। He passed away without being able to live in his house even for a day. और वो अपने ही घर में एक भी दिन रहे बिना ही पास अवे हो गए। Now within a three months the house was de-requisitioned. और उनकी डेथ के तीन महीने बाद उनको उनका घर जो है वो वापस गवर्नमेंट ने हैंड ओवर किया। Mister Mrs Mallik's daughter in law was keener than Mrs Malik to shift to her own house. अब मिस्टर मलिक की जो बेटे की बहू थी, सास की बजाय वो बहुत ही कीन थी कि कब हम अपने घर में शिफ्ट हो जाएँ। She really wanted to shift in her own house. The moment they were the moment they were restored possession of the house, she had it painted and polished and started shifting. और जैसे ही घर का पोजीशन उनको वापस मिला, मिसेस मलिक के बेटे की बहू ने घर को पेंट करवाया, सारा कुछ पॉलिश करवाया और धीरे धीरे करके उसने सामान शिफ्ट भी करना शुरू किया। The furniture dealer had been ordered to supply a number of pieces Which he did और उन्होंने मिस्टर मलिक के बेटे की बहू ने अपनी पसंद से फर्नीचर जो है वो ऑर्डर किया और वो आ भी गया। ओके बच्चों I hope आप लोगों ने ये चैप्टर एंजॉय किया होगा। We will do the next part tomorrow. Thank you.